Pratice Set 44 का पहला सवाल है कि एक रेक्टेंगल का लेंथ एंड ब्रीथ डबल कर दिया जाए तो कितने टाइम उसका Perimeter पुराने रेक्टेंगल से नए रेक्टेंगल में डबल हो जाएगा। तो ये रहा हमारा रेक्टेंगल, जो कि हमारा ये ओल्ड रेक्टेंगल है, इसका लेंथ एक्स एंड वाई जो है ब्रीथ है। तो इसका अगर क्वेश्चन में बोला है इसका अगर डबल कर दिया जाए तो डबल यानी स्टूडेंट क्या हो गया कि टू, अगर इसका डबल कर दे तो टू, वन का डबल जैसे टू हो गया, टू का फोर होता है। उसी तरह ये बोल रहे हैं कि इसका हम डबल कर दे, पुराने वाले से नए को हमने डबल कर दिया तो हमने टू मान लिया, तो इसका जो लेंथ एंड ब्रीथ है वो two x and two y हो गया। तो हम इसको समझ लेते हैं कि इसका जो लेंथ है वो, वो टू एक्स है एंड ब्रीथ वो जो है वो टू वाई हमने मान लिया। तो अब इसका हमें जो Perimeter वो कितना होगा और कितने टाइम्स वो जो पुराने वाले से नए वाले में कितने टाइम वो कितना गुना वो बढ़ गया, तो वो हमें निकाल। The perimeter of new rectangle is equal to, इसका जो फॉर्मूला है टू मल्टीप्लाई लेंथ, लेंथ जो हमने यहाँ पे मान लिया टू एक्स क्योंकि डबल हो गया तो two x plus breadth, two multiply breadth, तो ब्रीथ भी टू वाई है। ठीक है स्टूडेंट, तो अब यहाँ पे हमें क्या करना है, कैलकुलेशन करना है, टू टू जा फोर एक्स, तो फोर एक्स हो गया प्लस ये हो गया फोर वाई, टू टू जा फोर, तो फोर वाई हो गया। तो ये हमारा आ गया Perimeter ऑफ न्यू रेक्टेंगल। ठीक है स्टूडेंट, तो अभी हमें क्या करना है, four x, four x plus four y is equal to, ये फोर दोनों भी कॉमन हो रहा है तो फोर हमने बाहर ले लिया, तो x plus y is equal to हो गया, ये हो गया Perimeter हमारा।
अभी तक आपको मेरा चैनल अगर पसंद आ रहा है तो इसे सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं आगे भी आपको जो सम्स है वो इजी एकदम मेथड से बताऊंगी।
आ गया। तो अभी जो है वो आंसर है वो हमारा कितना आ जाएगा, the perimeter, perimeter of the new rectangle is twice, T W I C E, twice the perimeter of the original rectangle. ठीक है स्टूडेंट, तो ये हमारा जो आंसर है, तो ट्वाइस मतलब टू टाइम वो बढ़ रहा है, तो टू टाइम यानी टू एक्स प्लस वाई, ये हो गया हमारा आंसर कि वो टू टाइम वो डबल हो रहा है। तो डबल होने पर four x plus four y हो रहा है, और वो कितने टाइम बढ़ रहा है पुराने वाले से नए में, तो टू टाइम्स वो बढ़ रहा है, तो टू कॉमन बाहर आ जाएगा एन एक्स प्लस वाई, तो ये हो गया आंसर। तो 44 Pratice Set का ये सेकंड क्वेश्चन है कि अगर एक स्क्वायर का जो है कि अगर इसके साइड जो है वो ट्रिपल कर दिया जाए, एक स्क्वायर का साइड अगर ट्रिपल कर दिया जाए तो वो how many times, कितने टाइम जो Perimeter वो जो उसका आएगा और वो नया जो Perimeter होगा उसका स्क्वायर कितना होगा, तो कितना स्क्वायर सेंटीमीटर का ये हमें बताना है। तो ट्रिपल यानी क्या होगा, ट्रिपल यानी वो तीन गुना बढ़ रहा है। ठीक है स्टूडेंट, अगर फर्स्ट हमने मान लिया कि वो समझो ए था तो ट्रिपल उसकी साइड कर दिया तो वो कितना हो जाएगा, तीन गुना बढ़ गया, यानी थ्री सेंटीमीटर से वो बढ़ रहा है। तो चलिए इसका निकालते हैं। स्टूडेंट देखिए कि यहाँ पे जो स्क्वायर है, स्क्वायर के जैसे आपको मालूम है कि सभी जो साइड्स होती है वह इक्वल होती है, तो चारों भी साइड्स इक्वल होती है। तो ये जो पुराना वाला है स्क्वायर, अगर उसको ए सेंटीमीटर मान लिया, अब जो क्वेश्चन में बोल रहे हैं कि अगर ये पुराने वाले से नया एक स्क्वायर बना है वो ट्रिपल हो गया, ट्रिपल मीन्स हो गया स्टूडेंट की थ्री टाइम्स बढ़ रहा है। ये ए था तो ये कितनी इसकी साइड्स हो जाएगी, ये थ्री ए, ये भी थ्री ए हो जाएगी, ये भी थ्री ए हो जाएगी, ये भी थ्री हो जाएगी, मतलब चारों दीवारें सेम होती है, फोर साइड इक्वल होता है स्क्वायर का, तो ये थ्री ए ट्रिपल टाइम से बढ़ गया। तो इसका अब हमें Perimeter निकालना है और वो कितने टाइम्स बढ़ा, कितना Perimeter आ रहा है, तो वो हमें निकालना है। तो स्टूडेंट जो स्क्वायर का जो Perimeter होता है वो ये होता है कि square perimeter is equal to होता है फोर मल्टीप्लाई साइड, क्योंकि इसके फोर साइड इक्वल होते हैं तो फोर मल्टीप्लाई बाय साइड। तो यहाँ पे जो साइड है उसका वो कितना आ जाएगा, देखिए कि जो नया वाला है ये पहले हम पुराने वाले का निकाले थे कितना स्क्वायर होगा, ओल्ड स्क्वायर का फोर हमने ए माना है तो फोर मल्टीप्लाई ए, तो इसका जो Perimeter वो हो जाएगा फोर ए, तो ये आ गया फोर ए सेंटीमीटर। अभी अगर हम न्यू का निकालें, न्यू स्क्वायर का अगर हम निकालेंगे, न्यू स्क्वायर का, तो ये हो जाएगा फोर मल्टीप्लाई थ्री ए, क्योंकि यहाँ पे थ्री टाइम्स, थ्री टाइम्स जो ये जो हमारा है ये बढ़ रहा है, तो थ्री अगर हम यहाँ पे लिख देंगे थ्री ए, तो ये हो गया फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो ये हो गया Perimeter इसका ट्वेल्व सेंटीमीटर। ठीक है स्टूडेंट, तो ये कितने टाइम बढ़ा है, तो जो हमारा न्यू वाला स्क्वायर का Perimeter है वो आ गया ट्वेल्व सेंटीमीटर। तो जो Perimeter है वो, तो आंसर में लिखेंगे हम the perimeter, perimeter of the new square is three times, three times the perimeter of, of the original square. तो ये हो गया हमारा आंसर। थ्री टाइम्स जो है वो बढ़ रहा है, थ्री टाइम्स तीन गुना बढ़ रहा है। अभी तक आपको मेरा चैनल अगर पसंद आ रहा है तो इसे सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं आगे भी आपको जो सम्स है वो इजी एकदम मेथड से बताऊंगी। स्टूडेंट देखिए थर्ड क्वेश्चन है ये हमारा, ये जो हमारा प्ले ग्राउंड दिया है यहाँ पर, तो ये हमें इसमें बताना है कि इसका लेंथ दिया है तो इसका हमें Perimeter निकालना है कि Perimeter कितना होगा प्ले ग्राउंड का। तो Perimeter और प्ले ग्राउंड का निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, पहले ये डायग्राम मैंने आपको बताया यहाँ पे देखिए, कि इसका जो डायग्राम दिया है यहाँ पर, तो ए से बी मैंने यहाँ पे सबको नाम दे दिया है। ए से बी जो दिया है यहाँ पे टेन टेन मीटर दिया है और B C, B C five metre है यहाँ पे एंड डी एफ जो है ये फिफ्टीन मीटर दिया है। तो यहाँ पे ई एफ, ई एफ का वैल्यू मैंने निकाला है, तो कैसे निकाला है ये देखिए यहाँ पर कि यहाँ पे पहले क्या किया, देखिए ये इनकम्प्लीट डायग्राम है क्योंकि प्लेग्राउंड है कि छुपा हुआ है, इसे हमें पूरा खुद कंप्लीट करना है पहले, तो इसे खुद बनाइए पहले कि ये देखिए ये सी और डी फाइव मीटर है, तो ये ऊपर की लाइन ये प्लेग्राउंड की जो है ये हाइड है अभी, तो इसको हम कंप्लीट कर देंगे। तो इसको यहाँ तक कंप्लीट कर दिया और इसको यहाँ तक मिला दिया, तो इसका नाम मैंने न्यू लाइन बन गई, इसका नाम मैंने दे दिया पी। ठीक है स्टूडेंट, अब देखिए कि सी और डी जो ये फाइव मीटर है, तो ये जो बी पी हो जाएगा ये भी फाइव मीटर हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट, तो अब ए से पी कितना हो गया टोटल मिला के टेन और ये फाइव, तो टेन प्लस फाइव हो जाएगा फिफ्टीन, तो ये भी हो गया फिफ्टीन मीटर टोटल हो गया। तो ये फिफ्टीन मीटर है और ये भी फिफ्टीन मीटर हो गया टोटल हमारा। अब देखिए कि जो ये है हमारा पी से लेकर के डी जो दिया है, बी ये दिया है हमारा फिफ्टीन मीटर दिया है। ठीक है स्टूडेंट, अब ये जो हमारा डी और ई दिया है ये भी फिफ्टीन मीटर है, तो फिफ्टीन प्लस फिफ्टीन दोनों को टोटल किया तो ये भी हो रहा है थर्टी मीटर। तो ये वाला जो थर्टी मीटर हो रहा है यहाँ पे टोटल, तो ये भी यहाँ पे भी लाइन जो हो रही है थर्टी मीटर हो रही है। ठीक है स्टूडेंट, अब ये हमारा फिफ्टीन हो रहा है, ये भी फिफ्टीन मीटर हो रहा है, तो ये जो हमारा प्लेग्राउंड का जो शेप है वो रेक्टेंगल की तरफ जा रहा है कि रेक्टेंगल शेप की तरफ हो रहा है ये। तो अब इसका हमें जो Perimeter निकालना है तो उसका हम पहले टोटल निकाल लेते हैं कि टोटल क्या होगा। तो इसको हमें सीधा से जोड़ देना है, का है कि सभी लेंथ और ब्रीथ को अब हमें टोटल कर देना है कि सभी हमने निकाल लिया है तो इसको हमें सीधा टोटल करना है। तो हमने जो Perimeter है, the perimeter of the playground, playground is equal to सीधा हमारा हो जाएगा A P, A P plus P से लेकर के पूरा ई तक, P P E plus E F, E F plus A E. तो सभी साइड्स को हमें सिर्फ क्या करना है, इसमें प्लेग्राउंड को हमें सबको टोटल कर देना है। तो हमारा जो टोटल वही निकालना है सिर्फ। तो अभी जो हमारा है ए पी, ए पी है पूरा फिफ्टीन प्लस पी PE 30 plus EF 15 plus AE 30। ठीक है स्टूडेंट, ये सभी मीटर में। ठीक है, तो अब हमें क्या करना है, इन सबका हम टोटल निकालेंगे, प्लस कर देंगे, तो ये हमारा आ रहा है 90 मीटर। ठीक है स्टूडेंट, तो जो आंसर है वो हो गया the perimeter of the playground is 90 metre. Student खाली यहाँ पे डायग्राम को आप समझिए, बाकी इसमें कुछ भी कंफ्यूजन नहीं है। यहाँ पे जो हाइड है लाइन है वो हमें कंप्लीट करना है। अगर ये ए पी अगर 10 प्लस 5 जो कि सी डी 5 था, इसको भी हमने 5 कर दिया तो ये 15 हो गया, तो ये वाला भी 15 मीटर हो जाएगा। अगर ये 15 यहाँ पर दिया है और ये 15 दिया तो 15 प्लस 15 30 मीटर हो गया। तो अगर ये लाइन अगर पी से लेकर के जो एफ तक है वो अगर 30 मीटर हो रहा है तो ए और ई ये भी 30 मीटर यहाँ पर हो जाएगा। तो स्टूडेंट ये रेक्टेंगल शेप बन गया, तो इसको हमें सिर्फ पेरीमीटर निकालने के लिए सिर्फ मैंने क्या किया, यहाँ पे सबको हमें प्लस कर देना है। तो सबको मैंने प्लस कर दिया तो हमारा जो प्ले ग्राउंड का जो पेरीमीटर है वो 90 मीटर आ गया। Thank you. अभी तक आपको मेरा चैनल अगर पसंद आ रहा है तो इसे सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं आगे भी आपको जो सम्स है वो इजी एकदम मेथड से बताऊंगी। स्टूडेंट फोर्थ क्वेश्चन है ये देखिए हमारा जो स्क्वायर शेप्ड एक कपड़ा है उसका हमें नैपकिन अगर बनाना है, ये 1 मीटर का है, इसके अगर हमें 4 नैपकिन बनाने का है तो अगर ये 1 का है उसका हम हाफ करेंगे तो 1/2 हो जाएगा, एक नैपकिन यानी उसको 1/2 हो जाएगा। तो उसका हम पेरीमीटर कैसे निकालेंगे, तो चलिए निकालते हैं। देखिए स्टूडेंट ये हमारा जो पीस ऑफ क्लॉथ है ये 1 मीटर का है, तो अगर इसके हमें इसी में से अगर हमें 4 नैपकिन अगर बनाना है तो हमने इसके 4 टुकड़े कर लिए, तो जो हो गया ये हाफ मीटर का हो गया। तो हाफ मीटर का ये जो हो गया इसका अभी हमें पेरीमीटर निकालना है कि कितना पेरीमीटर होगा। तो पेरीमीटर जो स्क्वायर का है वो है perimeter of square is equal to है 4 मल्टीप्लाई साइड, तो ये जो साइड इसकी वो हाफ मीटर हो गई है, तो 4 मल्टीप्लाई साइड, साइड यानी कितना है 1/2। अब हम क्या करेंगे इसको यहाँ पर कैंसिल कर देंगे, 2 1 ज़ा 2, 2 2 ज़ा 4, तो जो इसका पेरीमीटर आ गया 2 मीटर आ गया। ठीक है स्टूडेंट, यानी 1 नैपकिन का अगर 2 मीटर हो रहा है तो अगर हमें 4 नैपकिन का पूछा है क्वेश्चन में कि 4 नैपकिन का पेरीमीटर कितना होगा, तो हमें जो आगे है तो देयरफॉर 4 नैपकिन, 4 नैपकिन से क्या हो जाएगा कि जो हमारा आंसर है वो 4 मल्टीप्लाई जो यहाँ पे 2m निकाला है 1 नैपकिन का, तो वो हम लिखेंगे कि, कि हमारी जो साइड हो गई वो अभी 2m हो गई है, 2, तो 2m ये तो is equal to हो गया 4 2 ज़ा 8 मीटर। तो 4 नैपकिन के लिए कितना लेंथ ये रिक्वायर्ड लेस होगा वो 8 मीटर हो जाएगा। तो आंसर लिखेंगे हम the Length of the required lace is 8 metre. Student देखिए, अगर वन नैपकिन का अगर 2 मीटर आ रहा है ये Perimeter, तो फोर नैपकिन का निकालने के लिए फोर मल्टीप्लाई टू एम, यानी फोर नैपकिन का कितना Perimeter हो जाएगा 8 मीटर। यानी हमें लेस लगाने के लिए पूरी नैपकिन में लेस लगाने के लिए हमें कितना मीटर लेस लगेगा, तो 8 मीटर लेस लगेगा। अभी तक आपको मेरा चैनल वीडियो पसंद आ रहा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए जिससे मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक मिल सके। Thank you.